Hello guys, welcome back to YouTube channel electrical stuff for you. दोस्तों, मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने बात की थी कि जो डेढ़ एचपी का motor होती है उसमें कितने Ampere का MCB लगाएं। तो दोस्तों, उसी वीडियो पर मेरे को कमेंट आए हैं कि सर हमें ये बताएं कि जो हमारा एक एचपी का tullu pump होता है जो कि हम घरों में यूज करते हैं उसके लिए हम कितने Ampere का MCB लगाएं, तो वो हमें कैसे निकालना है। दोस्तों, आपको पता है कि कोई भी motor हो या tullu pump हो उसके अक्रॉस हम एक MCB जरूर लगाते हैं उसकी प्रोटेक्शन के लिए। तो दोस्तों, वो कितने Ampere का MCB होता है उसे कैसे निकालना है और एक एचपी के tullu pump में कितने Ampere का हमें MCB लगाना है वो कैसे निकाल लेंगे, आज के इस वीडियो में हम उसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर हमें किसी भी motor का ये निकालना है कि उसे कितने Ampere का MCB निकालना है तो सबसे पहले हमें उसकी फुल लोड करंट कैपेसिटी निकालनी होगी। तो उसे निकालने के लिए हमें सबसे पहले पता होना चाहिए कि जो हमारी motor है वो कितनी कैपेसिटी की है। तो दोस्तों, अब आपको यहाँ पर पता है कि जो हमारी motor है वो एक एचपी की है। तो हम क्या करेंगे, अब एचपी को कन्वर्ट करेंगे किलोवाट में, क्योंकि दोस्तों कोई भी हमारी इलेक्ट्रिकल रेशियोज हैं वो हम वाट में कैलकुलेट करते हैं, ना कि एचपी में। और दोस्तों, हमें पता है कि जो हमारा एक एचपी होता है उसमें 746 वाट होते हैं। तो सिंपल अब हमें पता लग गया कि जो हमारी एक एचपी की motor है उसमें 746 वाट है। अब हम फॉर्मूले का यूज करेंगे current equal to power divided by voltage into power factor. अब दोस्तों, इस फॉर्मूले से हमें करंट की वैल्यू मिल जाएगी। तो यहाँ पर जो हमारी power है वो हमें पता है 746 वाट है, और जो हमारी वोल्टेज हम सिंगल फेज के tullu pump को देते हैं और जो घरों में भी आती है वो 220 वोल्ट होती है। और दोस्तों, हम यहाँ पर power फैक्टर मानकर चलेंगे 0.9। ठीक है दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, इन सभी वैल्यूज को इस फॉर्मूले में डालेंगे तो ये हमारे पास आएगा करंट इज इक्वल टू सात सौ छियालीस भाग दो सौ बीस इंटू पॉइंट नौ। तो दोस्तों, जब हम इस फॉर्मूले को कैलकुलेट करेंगे हमारे पास आ जाएगा current taken by one HP motor equal to three point seven seven ampere. ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारी एक एचपी की motor है वो फुल लोड करंट लेती है तीन पॉइंट सात सात Ampere. अब दोस्तों हमें क्या करना है, इसमें 25% सेफ्टी फैक्टर ऐड करना है, क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है कि जो हमारा tullu pump है उसका हेड काफी ज्यादा होता है, तो उस केस में बहुत ज्यादा करंट लेने लग पड़ता है। तो हम सेफ्टी फैक्टर जरूर मान के चलेंगे। तो हमें करना क्या है, 25% निकालना है 3.77 Ampere का, क्योंकि फुल लोड करंट 3.77 Ampere है। तो उसे निकालने के लिए सिंपल 3.77 को गुना कर देंगे 0.25 से। तो दोस्तों जब हम इसे गुना करेंगे तो हमारे पास सेफ्टी फैक्टर आ जाएगा जो कि बनता है 0.9425 Ampere. तो अब हमें टोटल करंट निकालना है, तो उसके लिए हम सिंपल क्या करेंगे, जो हमारा फुल लोड करंट आया है Ampere उसमें हम सेफ्टी फैक्टर वाला करंट ऐड कर देंगे। तो जब हम इसे ऐड करते हैं तो हमारे पास टोटल करंट आ जाता है 4.712 Ampere, जिसकी हम अप्रोक्स वैल्यू मानकर चलेंगे 5 Ampere. इसका मतलब ये हुआ दोस्तों, जो हमारी एक एचपी का tullu pump है वो 5 Ampere का टोटल करंट लेता है। तो अब हमें यहाँ पर पता है जो हमारा करंट है वो 5 Ampere है। अब हमें MCB का चयन करना है, तो उसके लिए हमें पहले पता होना चाहिए कि जो मार्केट में अवेलेबल MCB की रेटिंग है वो क्या क्या है। तो दोस्तों वो आती है एक Ampere, दो Ampere, तीन Ampere, चार Ampere, छह Ampere, इसके बाद दस Ampere का MCB आता है, तेरह Ampere, सोलह Ampere और उसके बाद बीस Ampere और पच्चीस Ampere. दोस्तों इसके ज़्यादा रेटिंग के MCB भी आते हैं, बट हमारी जो रिक्वायरमेंट है वो इन्हीं MCB से पूरी हो जाएगी, तो हम यहाँ तक ही कंसिडर करेंगे। तो अब हमें पता है कि जो हमारा करंट है वो पाँच Ampere है। अब हम इस रेटिंग्स में से देखेंगे कि हमारे लिए कौन सा MCB सूट बैठेगा। तो अगर आपने ध्यान दिया हो कि चार Ampere का MCB भी है बट वो पाँच Ampere से कम है, तो वो उसे हम यूज नहीं कर सकते। उसके बाद हमारे पास आता है छह Ampere का MCB. तो दोस्तों जो हमारा छह Ampere का MCB है वो इजीली फाइव Ampere तक लोड कैरी कर लेगा। तो यहाँ से हमें क्लियर हुआ कि जो हमारा MCB चाहिए हमें एक एचपी की Motor के लिए, वो हम छह Ampere का MCB यूज करेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से आप निकाल सकते हो कि आपको किसी भी Motor के लिए कितने Ampere का MCB लगाना है। दोस्तों वीडियो यूजफुल लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you guys.